यो देखो बेख चिर मेरी यहां क्या कर रही है यह है कॉर्ण अरे दादी बाद बाद में करिये पहले इसे पूछता हो यह है कॉर्ण मैं भी वही पूछ रही हूँ अरे तु है कॉर्ण और तुने कपड़े क्या पहने मैं जानता हूँ इसे यह पागल है जी इसके कपड़े दिखकर आपको समझ ना आया पता नहीं कहां से उठा लाई यह कपड़े आज ही पागल खाने से भाग गई थी यह पागल नहीं हूँ तेखो जी हमें तो हमारे डॉक्टर को का सरदार ने कहा है कि तुम्हें अपने साथ लेकर आए वो बहुत याद कर रहे है तुम्हें और उन्होंने आपको गोगो करने के लिए कहा है चलो वरना वो भी आ जाएंगे इच्छाप्टी अपना ख्याल रखना तू जानती है इसे नहीं जी वो तो क्या रही थी के अच्छा बेटी अपना अपने घर वालों को ख्यान रखना हम चलते हैं जी चलो दादी या तचो अणना निकली पोटली की तरफ भी न गई यो छोरी तो रसोई में कुछ जून रही थी दूद तू रसोई में दूद पीने गई थी हम मुझे दूद बहुत पसंद है देखा ये तो दूद पीने के लिए गई थी और हम सब ने इसको चोड समझ लिया तया करो इस पे घर पे रहन दो इसने जब ते इसकी यादाश ना आती अरे दादी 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 मैं क्यों हूँ इसने घर पे रहन तो बच्चे इसने भी तू ये कहा है मा तब तक यह रंद है इसमें अपने नुकसान के है दूद का नुकसान है बस ये रोज दाद को दूद पीजाय करेगी अरो कम से काम दूद में जहर तो ना मिलाईगी अब तो ये चोरनी भी ना है दादी इच्छा को घर में रहने दोना थोड़े दिल ए दादी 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 बता दे के लिखू लिख इच्छा यही रहेगी सिता जी इच्छा की सोच ही गलत है इंसान हमारे दोस्त कभी बन ही नहीं सकते वो हमेशा हमारे बारे में गलत ही सोचते है अरे हमें मुहावरे बना देते हैं आस्तीन का साप साप मर जाए और लाठी भी ना तूदे अरे उन्हें साप से आद अपनी लाठी की फिक्र है उन्हीं मुहावरों को तो बदलने गई है इच्छा उनके उसी डर की लाठी को तूडने गई है वो और हमारा फर्ज है कि हम उसका साथ दें ना कि उसके इरादों को डसें आइन्दा से तुम इच्छा के रास्ते में नहीं आओगी, समझी? जी पिताजी जै ना गुमी देव जै ना गुमी देव अच्छा की बच्ची? मैं तुझे छूड़ूंगी नहीं लेकिन हाँ, इस बार में कोई कल्पी भी नहीं करूँ नहीं दादी ने कितना अच्छा मैमान खाना दिया है श्रिंगार तो कलिया, लेकिन कपड़े? ये नहीं अच्छा लग रहा नहीं, ये भी नहीं हाँ, इसका रंग अच्छा है लेकिन बबल जी को अच्छा लगे गया है नहीं इसमें देखके तो मिचे सब पसंद करेंगे ये छोरे दादी, कैसे लग रही हूं मैं? मने बेखुफ ना बना, जब तु बैग ना लाई तो ये कपड़े काँछे आए तेरे पास मैडम, दर्वाजा खोलो, दादी बुला रही है मुझे जल्दी से कपड़े बदलने पड़ेंगे मैंने, कौन से कपड़े पहने थे? हे नागुमी देव, ये कपड़े तो नहीं थे हे नागुमी देव, ये भी नहीं था क्या पहना था मैंने? मैडम, दर्वाजा खोलो, क्या हो रहा है अंदर? अरे, क्या हुआ छोटे? भाईया, पताव नहीं दर्वाजा नहीं खूल रही अच्छा, हट जड़ा ये भी नहीं था, हाई, मैं क्या करूँ? क्या? दर्वाजा नह खोल रही? तो मरे अंग्लिश मोला आपको अरे, मैं क्या इंग्लिश में बताऊंगा कि जब दर्वाजा ना खोले तो तोड़ देना चीए भी सीधी उंगली से ना निकले तो उंगली टेडी करनी होती है अरे, हर जगा उंगली करने की जरूबरत ना है घी गरम कर लो मैं मेरे चाहे लेक्या अज़े पावले फिर से कड़ी तोड़ दे हे छोरी तू क्यों है सरी है चल बहार तेरे लिए डॉक्टर भुलाया है वो तेरे बारे में सब कुछ बता देगा तुझे सम्मोहित करके सम्मोहित करके? हम मैं याप पेशन्ट को हिप्टोटाइज करके यानि कि सम्मोहित करके पूरी जानकर ले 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 ता अच्छा तो यहां क्यों है? अरे अभी तो बताये मैंने आपके घर में जो लड़की है ना उसका इलाज करने आया हूं मैं आपके बूल जाते हो? अंतर्यामीजी विल्कुल सही का अपने भूलने की बिमारी है मुझे अब कब से आपको यह बिमारी? कौनसे बिमारी अंतर्यामीजी अध्य विल्कुल इसकी आदार चली गई है इसका इलाज करना है इसका शमोहन चलगया तो इस घर से मेरी चल-चल हो जाएगी बेटी इसे ध्यान से देखो मेरी आखों में देखो इसमें तुम्हारा बीता हुआ कल नजर आएगा अंतर यामी जी कल ये यहीं थी परसो का पता कर लाग गहें इक्छा सम्मोई तोगी है दॉक्तर इससे पूच के ये कौन है कौन हो तुम क्या बोलू पता नहीं इसे नहीं पता तो किसे पता है अरी नाम अता पता कुछ तो बताईए ड़क्तर पी के बंचल सदर बाजार शत्तर बो डेरी के पास मैं तेरा नाम पूछ रही हूँ ड़क्तर इसका पूछ रही हूँ जिसको तुने अपने बस में किया है कुछ तो बता तुम कुछ बताना चाहती हो नहीं नहीं बताना चाहती ए भाई ड़क्तर जब तेरे बस में कुछ नहीं है तू आया क्म था मैं क्यों आया था? वो सब छोड़ो, जाओ यहां से. वो छोड़ो. मैं जा रहा हूं यहां से. मैं क्यों जा रहा हूं यहां से? यो तेरा घर ना है ना? इसका तिर जा रहा तू? बचारा डॉक्टर, इसकी भी यादश ठीक न लाग रही है? इलाज करवाना है ना इसकी कोई ज़रत ना है प्रबल घर का दर्वाजा दिखा दे डाक्टर को दादी मैं डॉक्टर ने घर का दर्वाजा दिखा दू अरे मैंने भी तो यही कहा घर का दर्वाजा दिखा दे हाँ दादी चल एट मिनिट आ जा यो ले के जा दे दे इसका य झाल झाल इक्षा अपनी Summuhaan सक्टी से इन लोगों का अपने वश्मे नहीं कर सकती क्या? जैसे वस डॉक्टर को किया था? नहीं Summuhaan का प्रयोग केवल तभी किया जाता है जब कोई आपका पुरा करना चाता है और वैसे भी Summuhaan का अशर केवल दिमाग पर होता है दिल पर नहीं और हमारी इच्छा तो इंसानों का दिल वश में करने गई है उनका दिल जीतने गई है मुझे पूरा विश्वास है कि इच्छा अपने इस मकसद में जरूर काम्याब होगी कुछ याद आया? नहीं दादी दादी इसने बादामाला दूद पिलाते हैं उससे याद आश वापस आजावे है बे कोई मुझे आद दिलाएगा कि ये क्या भूल गई है जो इससे याद कराने भूल भूल आया? अपनी लाज डाइरी निकाल के देख और छोरे तो आखे बन कर ध्यान कर हो सकता है तुझे तेरा नाम यादा जावे इसने बादामाला दूद पिलाते हैं टूहरा घरवालो के नाम भूल गई सै कल को सास लेना भूल जाएगी और फे पुलीस हाही की घर में और हमें जेल मेले जाएगी और जेल में मच्छर होते हैं और वो काटेंगे और रुको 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 मैं मच्छर भगाने वाली अदरबती लेकर आती हूं इसना बादाम आला दूद पिलाते हैं कोई ममता दीदी की भी बात सुन लो ममता जाके दूद लेकर आ बादाम वाला लाना ठीक है दादी मैं हूँ भॉलो सिंग करनाम तो सुनाई होगा कर्दन तोड़ खाड़ वहीं से आपके घर के सबसे छोटे पहलवान के साथ हमारे अखाडे के सबसे नए पहलवान तुफान सिंग के साथ कुस्ती का चैलेंज है तो पर आप देखो भाई जी उड़े कुस्ती करने का अज़ा कोई खाश शॉक नहीं है चाचू सबसे छोटा पहलवार तो मैं हूँ ठीक है चैलेंज वीकार है कब लड़ेगा अभी यह शाम को रह चोटे पहरे लंगोट के बराबबर तो आजा चैलेंज आया तो वापस नहीं जावेगा पुष्टी होगी और आज ही होगी और यहीं होगी हाँ जा जाकर क्या दे तूफान से बवंडर का सामना करने को तयार हो जाए जा अब बबल अभी तू तू कह रहा है तुझे शोखना है और अभी पाओ जी शोखना है लेकिन जरूरत के वक्पीजे तोड़ी अटूंगा मैं उसने अपू का मजा को अड़ा है मैं उसकी दज्जिया उड़ा दूंगा वाँ जी ओ मेरे शेर तो फिर चल खाड़े में चल खाड़े में क्यों पता नहीं चल ये सही मौका है आज यहां लोग कुष्टी में मगन होंगे और मैं बाहर जाकर लोगों का दिल जीतने का कम आसानी से करके वापिस आ जाओंगी तू ध्यान कर दादी जी मेरे सर में दर दो रहा है मैं थोड़ा सा आराम कर लो फ्लीज ठीक है जा साथिया साथिया मेरे साथिया मैं तेरी तू है मेरा एक तुझे के है हां मैं तेरी तू है मेरा एक तुझे के है हम तेक पबल याद रखिये जब वो तन्हें असे पकड़े तो इसकी टॉंग ऐसे पकड़ के अलपड़ा दिया साथिया नीचे अरे इसकी कड़ी तो तूटी होई है अगर दर्वाजा बननी होगा तो मैं पहार कैसे निकलूंगी और निकलते भी किसने देख लिया तो मैं क्या जवाब दूंगी क्या करूं ओम जगडम प्रतम श्रीग्राम अधी श्रीग्राम विद्ध्यागिला प्रकटम प्रकटम गॉंदिला इच्छा बोलो क्या चिपकाना है देखो नो गॉंदिला ये दर्वाजा नी बंदो रहा अरे चिंता मत करो गॉंदिला ऐसा जोड लगाएगा कि अच्छे से भी अच्छा उसे तोड़ नी पाएगा रुको हो गया अच्छा अब मैं चलता हूं मुझे मुख्या जी का मटका भी चिपकाना है जी का वच्छा इस हुआ दूट ये अरे टी कि अच्छा precisa कि अच्ता विंग इच्छा आपने पहले अभियान पर है नागामी देव उसे सफल करें रुग्जा बेटी चिर्मिरी इच्छा को हमारे दुआउं की जरुरत है ए छोरी ठारे सर के दरत के लिए काणा लाई यूँ दर्वाजा खोल अपी ले छोरी दर्वाजा खोल ओ छोरी कुंसा साफ सूंगिया इसे प्रवाल अरे सबल चोरी दर्वाजा ना खोल रही है आके खोल दे हाँ अरे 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 कंदा तोड़ेगा के सबल किसी चीज से तोड़ दे अरे बावले चपल से तोड़ेगा के अरे कभी तो अपनी खोपणी इस्तुमाल कर ले हाई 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 है इते करें यह मतर अरानी यह तो दुश्मनों का खाड़ा है नागोमी देव की मुर्शी यह नागोमी देव तेरी सब पॉली की रक्षा करना यह इच्छादारी भी रहते रुख जाए अच्छा लगता है इच्छा किसी बड़ी मुशीबोत में पढने वाली है शुप शुप बोल वरना तेरे जहर के चारो दाथ तोड़ दूँआ मैं पर मारे जहर के तो सिर्क दो दाथ होते हैं मुझे पता था तू भी बीच पे बोलेगा इसके दो दाथ तेरे भी के लिए थे दादी इच्छा अपने कमरे में नहीं है कमरे में ना है तो यह छोरी गई का और यह कमरे में से निकली तो हमको क्यों नहीं दिखाई दी यह छोरी के पीछे जरूर कोई राज है सानी बस्ती में एक पंडे जी को जानते हैं जो इस बाद का फैसला करेंगे कि इच्छा कहां रहेगी एक कमाल का परिवार है जिसकी मुख्या है कोशल्या देवी जो दादी के नाम से प्रसिद है और कौन-कौन है उस घर में? कोशल्या जी का बेटा खडख उसकी वीवी है चंचल फिर खडख और चंचल का बड़ा बेटा यानि कोशल्या जी का बड़ा पोता प्रभल और उसकी बीवी ममता है उनके बाद कुसल्या जी का मजला पोता सबल और उन सब का लाडला यानि प्रबल मम्ता का बेटा अपू कुसल्या देवी के छोटे पोते बबल को अपना रास्ता बना कर उस घर में कैसे भी जाना है अरे मारे छोड़े ने के हुआ है पता ने तक्कर लगने के बाद मेरी तो यादाश हो गई यह चोड़े चोड़ तो ना है दादी बारे चोड़ पकड़ लिया पकड़ लिया चोड़ यो देखो बैख चिर मेरी यहां क्या कर रही है यह है कौण अरे दादी बाद बाद में करिये पहले इसे पूछता हो यह है कौण मैं भी वही पूछ रही हूँ अरे तु है कौण और तुने कपड़ क्या पहने मैं जानता हूँ इसे यह पागल है जी इसके कपड़े दिखकर आपको समझ ना आया पताने कहां से उठा लाई यह कपड़े है आज ही पागल खाने से भाग गई थी यह पागल नहीं हूँ तेखो जी हमें तो हमारे डॉक्टर को का सरदार निकाह है कि तुम्हें अपने साथ लेकर आए वो बहुत याद कर रहे हैं तुम्हें और उन्हेंने आपको गोगो करने के लिए कहा है चलो वरना वो भी आ जाएंगे इचम्ती अपना ख्याल रखना वा तू जानती है इसे यह तो दुश्मन अपा खाड़ा है ए नाकोमी बेव पेरी सपॉली की रक्षा करना यह तो दुश्मन अपा खाड़ा है ए नाकोमी बेव पेरी सपॉली की रक्षा करना रखना खाड़ा है प्रकामी बार खाड़ा है रखना खाड़ा है यह थार कि राएंगे झाल झाल